तो हेलो गाइस यार, कैसे हैं आप सब लोग यार? आप लोगों का फिर से स्वागत है एक और नई वीडियो के अंदर। तो यार आज का मतलब जो अपना कार्यक्रम है, जो भी अपना मैच वगैरह दिखाना है आपको, जो भी कुछ है उसको शुरू करने से पहले आपको कुछ इन्फो देना चाहूँगा। मतलब जो ये टीम के आर है तो अवेंजर्स मतलब team K R second line up ही है, मतलब सेम ही बंदे ऑलमोस्ट, कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं है, कोई एक आधा बंदा इधर उधर हो जाता है। लेकिन यार मैंने ऑफिशियली इनकी टीम ज्वाइन कर ली है। आगे के जो भी टूर्नामेंट्स हो गए मैं इनकी टीम से ही खेलूँगा टाउन टेन के। ये pre registered pre sign up या प्री रजिस्टर कुछ भी कह सकते हो। तो ये वो टूर्नी है जहाँ पे मतलब मैं मतलब मैं तब था नहीं टीम में, कुछ ही दिन हुए मतलब आठ से नौ दिन हुए हैं तब मेरे को यहाँ पे ज्वाइन किए हुए। उसके बाद यार मैं आपको हर जो भी टाउन टेन का टूर्नामेंट होगा इनकी टीम से ही खेलता नज़र आऊँगा। तो यहाँ पे हुआ क्या यार, मारिनल भैया ने कैसे हमें जिताया भाई साहब, उस अटैक पे ले चलते हैं आपको। तो ये वो अटैक था यार जिसकी बदौलत हम जीते हैं। तो मैं आपको सब सीन समझाता हूँ हुआ क्या हमारे साथ। हमारा जो एक बंदा है मतलब द डिफेंसर, वो आया ही नहीं, मतलब ऑनलाइन ही नहीं आया। बोला हमको कि मैं खेल लूँगा मैच, मैच के टाइम वो मैच से जस्ट जब प्रिपरेशन टाइम चल रहा था तब वो कह रहा था कि मैं आ रहा हूँ दस मिनट में। उसके बाद भाई उसका नेट बंद, सब कुछ बंद और हम सबको टेंशन ऊपर से। तो हमने यहाँ पे चार अटैक्स में किए आठ स्टार और इन्होंने किए पाँच अटैक्स में ग्यारह स्टार। तो हम जीते कैसे यार, सी एम एल की वॉर थी तो उसमें एक रूल था कि आप जैप्स यूज़ नहीं कर सकते और मारिनल भैया ने यहाँ पे जैप्स यूज़ कर दिए हैं। वही टीम है एफ टेन क्वेसो जो यार आपको पता होगा फाइनल्स तक गई थी, क्वीन वॉकर से हारी थी यहाँ पे, जो वही टीम है ये। उन्होंने यहाँ पे यूज़ कर दिया जैप्स। तो यही यार ये अटैक हो गया डिस्क्वालीफाई, तो मतलब थ्री स्टार्स माइनस हो गए, ऊपर से ट्वेंटी परसेंट डिस्ट्रक्शन माइनस होगी। अटैक से पहले आपको दिखा देता हूँ सब कुछ, आपको बताएंगे पूरा प्रॉपरली। आप देख सकते हो eighty four point two zero थी और हमारी seventy two point eight zero थी, तो ट्वेंटी माइनस करते हैं तो sixty four point two zero और हम एट परसेंट से ईजी विन लेके जा रहे हैं। मतलब किस्मत देख लो भाई साहब, किस्मत ने क्या ही साथ दिया। आगे से शायद डिफेंसर को हम ना लें या फिर उसको कुछ बढ़ेगी, अभी तो गालियाँ तो पड़ेंगी पड़ेंगी वो तो पक्का है, लेकिन हो सकता है कि उसको टीम से भी निकाल दिया जाए, हो सकता है क्या पता, या फिर उसको अभी आने वाले टूर्नामेंट्स में ना लिया जाए, हमें भी कभी शायद मौका मिल जाए क्योंकि इसमें रोस्टर अलाउड नहीं है, मतलब रोस्टर की ज़रूरत नहीं होती है, तो हो सकता है। तो सबसे पहले अटैक देख लेते हैं। अटैक तो अच्छा था देखो यार, ऐसी बात नहीं है, लेकिन जो भी है रूल्स के खिलाफ जाओगे तो अटैक डिस्क्वालीफाई तो होगा ही। मतलब इस बेस पे जो अटैक था वो कैंसिल हो गया, माना नहीं गया ऑफिशियल। मतलब हम वैसे यहाँ पे लूज़ दिखा रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन यार हम यहाँ पे जीते हैं, मतलब अगर हम एडमिन्स के हिसाब से देखें तो हम यहाँ पे जीत चुके हैं ईजीली ये वॉर एट परसेंट की डिस्ट्रक्शन से। और हमने हमने भी यहाँ पे फिफ्थ अटैक किया नहीं और उनका भी एक टाइप का फिफ्थ अटैक जो है वो यहाँ पे कैंसिल हो गया। और एक टाइप कह सकते हैं फोर we four war थी ये।
लेकिन फिर भी यार जीते हम ही हैं। मतलब आप देख सकते हो मारिनोल ने यहाँ पे बहुत सही अटैक किया, बाकी टीममेट्स ने बहुत लो परसेंट, आपको उनके अटैक्स नहीं दिखाऊंगा, जस्ट दिखाऊंगा कितने अटैक्स किए हैं। और बाकी अपने टीम के कुछ और बढ़िया अटैक्स हैं, जैसे हम मैं आपको बताता हूँ, प्रशांत भाई ने किया था 96 टाइम फेल, अमर भाई का 96 टाइम फेल हुआ था, एक बंदे का शायद 88 पे अटैक रह गया था, मतलब हाई परसेंटेज के साथ 2 स्टार गए हैं, मतलब 3 हो जाते भाई, बहुत ज़्यादा चांसेस थे, लेकिन बस थो, कुछ थोड़े से ही रह गया यार, मतलब बिल्कुल थोड़ा सा यहाँ पे रह गया। टाइम होता 5 से 10 सेकंड तो भाई ट्रिपल मार देते वो लोग भी यार, मज़ा आ जाता। लेकिन फिर भी कोई दिक्कत नहीं यार भाई, उनके अटैक्स दिखाएंगे नेक्स्ट लेवल, आप सीख सकते हो उनके अटैक से भी, क्या ही अटैक करते हैं भाई ये लोग, मतलब मज़ा आ जाता है। अभी अभी जस्ट मैंने सीखा ही है कुछ अभी, मतलब टाउन हॉल 10 नो सीज, पहले तो भाई बिल्कुल कुछ नहीं आता था, अभी सीख रहे हैं, आगे भी इन, इनसे तो काफ़ी सीखने को मिलेगा यार, सच बोलूँ तो सी इनसे भी काफ़ी सीखने को मिलेगा। अभी खुद भी मैं प्रैक्टिस करता रहता हूँ जब भी ये लोग प्रैक्टिस करते हैं, ऐसा नहीं है कि भाई प्रैक्टिस करने नहीं आते हैं, प्रैक्टिस करने पूरे आते हैं भाई, कोई दिक्कत नहीं है। अपने को तो यही होता है कि भाई मैक्सिमम प्रैक्टिस करें ताकि हम भी एक अच्छे अटैकर बन सके टाउन हॉल 10 विदाउट सीज में। तो अच्छा लगता है भाई अगर आप भी अपनी टीम के लिए कुछ कर पाओ तो। प्रैक्टिस पूरी फुल चल रही है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, उसमें कोई कमी नहीं छोड़ेंगे कभी भी। प्रैक्टिस पूरी करनी है यार अपने को, प्रैक्टिस वगैरह में कुछ यहाँ पे पीछे नहीं रहना चाहिए अपना काम। यहाँ पे अटैक देख लो यार भाई, क्या ही लावा लून पाथिंग की है, लावा जो लून्स देख लो कितने ही सारे लून्स पड़े हैं। अभी एक पूरा लावा जिंदा पड़ा है, चलो उसके पप्स आ चुके हैं। क्वीन डाउन हुई नहीं है, लेकिन क्वीन एंड में जस्ट लून्स हैं और काफ़ी सारे यहाँ पे जो लावा पप्स हैं वो हैं। इजी डाउन कर लेंगे भाई, ये अटैक हो चुका था ट्रिपल, लेकिन यार रूल्स को ना फॉलो करने की वजह से ये लोग हारे हैं यहाँ पे। हमने देखा था शायद पता नहीं कौन सी टीम थी यार, मेरे को याद नहीं है, स्पेस स्टेशन गेमिंग थी या फिर पता नहीं कौन सी थी। इनमें से कोई एक टीम थी जिसने भी यहाँ पे मतलब उनकी वजह से भी यहाँ पे मतलब वो उन्होंने मेरे को टीम का नाम नहीं याद आ रहा, उन्होंने लेवल 6 का पॉइजन यूज़ कर लिया था, जिसकी वजह से वहाँ पे उनका अटैक कैंसिल हो गया था और वो क्वेशो कप में से बाहर हो गए थे। मतलब भाई साहब आपको पता लग रहा है ना, मतलब 3 स्टार की अहमियत, ऊपर से यहाँ पे आपका अटैक कैंसिल हो जाए दिक्कत हो जाती है। ऊपर से भाई अगर आप सोच लो हमारा ये बंदा अटैक कर देता फिर तो भाई बहुत ईजी विन लेके जाते, हम 10-8 से विन ले लेते, कोई दिक्कत नहीं है। फिर भी अभी बारी आती है यहाँ पे अटैक्स की, 88 श्रेयस ने किया, 84 अमर 2.0 ने यहाँ पे अटैक किया नहीं किया। प्रशांत भाई का अटैक दिखाता हूँ भाई, क्वीन चार्ज लावलून, क्या ही भाई क्वीन चार्ज की यहाँ पे। आप देख आर्मी कॉम्पोजिशन देख लो, 3 रेज, एक यहाँ पे जंप लिया गया, 2 फ्रीज, एक यहाँ पे अपना क्या कहते हैं इसको हेस्ट स्पेल, एक यहाँ पे पॉइजन, 18 लून्स, 2 यहाँ पे अपने लावास, एक सीसी में लावा ऑब्वियस है यार वो तो। और अभी देखना पड़ेगा कैसे यहाँ पे अटैक किया है। क्वीन से वैल्यू यार, मतलब क्वीन को कंट्रोल करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है इस अटैक में, और वही यहाँ पे करना यार मुश्किल ही सबसे ज़्यादा वही है, मेन चीज़ वही है। लावा पाथिंग तो यार हो ही जाती है अगर आपकी क्वीन आपके कंट्रोल में चल रही है तो। यहाँ पे क्वीन आ चुकी है तो एक मल्टी मेरे को लग रहा है, मल्टी और क्वीन मल्टी एक एयर डिफेंस और शायद may be second air defence भी ले ले, मेरे को अभी याद नहीं है। तीन से चार घंटे हो चुके हैं यार, मतलब वॉर ख़त्म हुए, अपने को इतना याद रहता नहीं है कि कब किसने कैसे अटैक किया था, लेकिन मैंने देखा था जस्ट यहाँ पे डिफेंस कुछ नहीं पता था, मेरे को लग रहा है ये लास्ट तीन चार चीज़ें बची थी, या फिर डिफेंस शायद ये बचा था। क्वीन फुल हेल्थ में थी विद विद हीलर्स के साथ, मतलब विद हीलर्स के साथ फुल हेल्थ में थी क्वीन यार, समझ रहे हो मतलब आप क्या ही लेवल चल रहा था उस टाइम अटैक का, मज़ा आ गया भाई देख के। और लावा यहाँ पे थोड़ी दिक्कत दे रहा है क्योंकि आपको पता है लावा टाइम काफ़ी कंज्यूम करता है। मेरे को लग रहा है यही टाइम अगर वो एंड में बच जाता ना भाई साहब, ट्रिपल था ये बेस, कोई रोक ही नहीं सकता था इस बेस को। क्या ही अटैक किया यार मतलब बंदे ने। इस साइड पाथिंग देख लो, क्वीन यहाँ पे इस साइड आएगी नहीं क्योंकि किंग को नीचे की साइड ले आया बंदा। उसके बाद इस साइड थोड़े बहुत मिनियन से पाथिंग कर लेगा और ईजी यहाँ पे क्वीन अंदर जाएगी। वैसे भी क्वीन के लिए पाथिंग अंदर की बन चुकी है, एक जंप है तो क्वीन दिख ही रहा है कि अंदर ही जाने वाली है। क्वीन बाहर आने का कोई रास्ता है नहीं क्वीन के लिए, क्योंकि अगर जंप डाल देगा बंदा तो क्वीन के लिए रास्ता बचता नहीं है बाहर आने का, क्वीन को अंदर ही जाना पड़ेगा। और टाउन हॉल आ चुका है, ऊपर से अभी कुछ वॉल ब्रेकर्स भी हैं, तो टेस्टिंग वॉल ब्रेकर, ओके यहाँ पे कुछ और वॉल ब्रेकर्स और एक रेज यहाँ पे। आ, मेरे को लग नहीं रहा यहाँ पे वॉल ब्रेक होगी, वॉल ब्रेक तो नहीं हुई, मेरे को लग रहा है यहाँ पे जंप ही डालना पड़ेगा, वरना क्वीन बाहर भी जा सकती है अगर जंप अच्छे से नहीं डाला गया। किंग आ चुका है, एक एक्सपो ले लेंगे यहाँ पे बंदा, तो हाँ भाई जंप बहुत सही जंप, क्वीन मिल जाएगी शायद, सेकंड अपना एयर डिफेंस भी मिल जाएगा। एक और रेज, बहुत बढ़िया रेज यहाँ पे। क्वीन काफ़ी लो डैमेज पे चल रही थी, लो हेल्थ पे, और यहाँ पे एक अच्छा जंप, और क्वीन देख लो यार अंदर के कंपार्टमेंट में जंप कर चुकी है। यहाँ पे अगर थोड़ा सा और अच्छा रेज डालते तो शायद यहाँ पे इस कंपार्टमेंट में जंप करने को मिल जाता, तो थोड़ा यहाँ पे मेरे को लग रहा है दिक्कत हो गई, जो अपना जो अपना जंप डाला है वो थोड़ा अच्छा डालते तो भाई और बढ़िया रहता है यार। यहाँ पे क्वीन एनिमी की, ओ भाई एबिलिटी यूज़ हो गई, थोड़ी दिक्कत थोड़ी दिक्कत हो गई यहाँ पे, एबिलिटी यूज़ थोड़ी लेट होनी चाहिए थी, लेकिन कोई नहीं यार, बढ़िया यहाँ पे जो भी था अटैक सही चल रहा था अपना। यहाँ पे एयर डिफेंसेस से कुछ ज़्यादा डैमेज दे नहीं रहे थे क्योंकि लावा आगे टैंक कर रहे थे। लावालून पाथिंग देख लो, जस्ट एक स्ट्रेट लावालून पाथिंग बन चुकी है इस साइड। क्वीन देख लो फुल हेल्थ के साथ अभी भी जिंदा है, एक यहाँ पे फ्री स्पेल है, एयर डिफेंस ले लेगी क्वीन ईजीली। और यहाँ पे जो दिक्कत देने वाली चीज़ थी बस ये दो चीज़, और यहाँ पे इनको फ्रीज थोड़ा गलत, क्योंकि यार यहाँ पे एक्सपो को फ्रीज़ करने की ज़रूरत नहीं थी क्योंकि वो क्वीन पे लॉक्ड थी, तो एक्सपो अगर ना भी फ्रीज़ होता तो थोड़ा यार यहाँ पे बच सकते थे, क्योंकि क्वीन काफ़ी अच्छी हेल्थ में चल रही थी उस टाइम। बस यहीं पे यार थोड़ी दिक्कत हुई। और टू एक्स में देख लेते हैं, आपको दिखाता हूँ कैसे यार जस्ट कुछ एक या दो डिफेंसेस बचे थे, क्वीन की हेल्थ देख लो, अगर उसके पास पाँच से दस सेकंड ज़्यादा होते ना भाई ट्रिपल था, गारंटेड ट्रिपल था। हाँ ये एक, एक विजर टावर बच गया था, बाकी जस्ट यहाँ पे फालतू की चीज़ें बची थी और कुछ ज़्यादा बचा नहीं था। अभी दिखाते हैं आपको अमर भाई का अटैक, दो या थ्री स्टार्स नहीं है लेकिन अटैक्स बहुत सही हैं, मतलब आप सीख सकते हो थोड़ा बहुत यार टाइम मैनेजमेंट आप देख लेना वो अपना यार। बेस देख लो, कुछ नेक्स्ट लेवल बेस डिजाइन था। यहाँ पे सुई लालू हो रहा है मेरे को लग रहा है, सुई करेगा यार बंदा मेरे को लग रहा है। हाँ भाई टाउन हॉल की साइड से सुई आगे गोलम डालेगा टैंकिंग के लिए, पीछे से किंग क्वीन और एक पॉइजन। आप देख सकते हो दोनों किंग क्वीन और जो सीसी है वो यहाँ पे आ चुके हैं पॉइजन में। तो ये एक बढ़िया बात रहती है कि यहाँ पे जो अपनी रेज भी डाल दिया गया और ऊपर से यहाँ पे एक वल्करी डाल दी गई है ताकि जो भी यार यहाँ पे वो डिफेंसेस वगैरह हैं, मतलब कुछ, कुछ भी सीसी ट्रूप्स हैं और किंग क्वीन है, ईजी डाउन कर ले उनको। और एक यहाँ पे जंप डाल दिया गया ताकि जो अपना यहाँ पे एक इन्फर्नो है उसको भी डाउन कर लिया जाए। यहाँ पे मेरे को लग रहा है दोनों इन्फर्नो डाउन हो जाएंगे, मतलब क्या ही वैल्यू मिली है सुई से यार, मज़ा आ गया ये वैल्यू देख के मेरे को तो। इस साइड किंग था जो सिंगल के चपेट में आ चुका था, तो उसको भी जल्दी डाउन करना चाहिए, मतलब करना था यार, वरना दिक्कत हो जाती। तो जस्ट एक सिंगल बजा, आप देख सकते हो, अगर सिंगल यहाँ पे ना भी डाउन हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि आप देख सकते हो यार कि सिंगल लावा लून में ज़्यादा दिक्कत देता नहीं है। सिंगल मेनली आप, आप क्वीन चार्ज अटैक्स में ज़्यादा दिक्कत देता है। तो यहाँ पे जस्ट चार एयर डिफेंस बचे हैं और कुछ ज़्यादा बचा है नहीं। यहाँ पे लावा और लावा लून की पाथिंग दे लो, जस्ट स्ट्रेट जाएगी। यहाँ पे एक लावा और कुछ और लून्स पीछे से। मेरे को लग रहा है यहाँ पे तीन लावाज यूज़ किए गए हैं क्योंकि चार एयर डिफेंस बचे थे, तो भाई तीन लावा तो ऑलमोस्ट लगते ही हैं अगर चार एयर डिफेंस बचे हों आपके। लून्स की पाथिंग देखो भाई, मेन तो लून्स की पाथिंग है कि आपको लून्स की पाथिंग कैसे करनी है। जो अपने हेस्ट स्पेल्स हैं उनको भी आपको बहुत अच्छे से डालना है ताकि आपके जो लून्स भी हैं वो काफ़ी अच्छी तरह कवर हो सकें। और यहाँ पे एक लावा पीछे की साइड से और कुछ और लून्स, एक फ्रीज़, बहुत बढ़िया फ्रीज़ यहाँ पे, ताकि जो एयर डिफेंस है वो भी डाउन हो सके यहाँ पे जल्दी से जल्दी। एक लास्ट जो अपना हेस्ट स्पेल है वो यहाँ पे आ चुका है इस साइड। मेरे को लग रहा है हेस्ट स्पेल अगर उस साइड ज़्यादा है क्योंकि उस साइड स्वीपर थोड़ी दिक्कत दे रहा था, तो वो ज़्यादा सही रहता है इस टाइम, क्योंकि यार स्वीपर के सामने से आप लावा लून कर रहे हो तो हेस्ट का यार यहाँ पे होना ज़रूरी था, बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। टाइम फेल नहीं, प्रॉपर फेल है भाई ये, ठीक है प्रॉपर फेल है ये तो। देखा नहीं मैंने, मैंने आपको पहले कहा यार मेरे को टैक्स याद रहते नहीं है ज़्यादा, लेकिन जो भी है भाई eighty sorry ninety six percent यहाँ पे बहुत ह्यूज अमाउंट होती है, बहुत सही है यार। नाइन्टी सिक्स परसेंट निकालना भी भाई ईजी नहीं होता। बेस मतलब प्लानिंग अच्छी थी, एग्जीक्यूशन ऑलमोस्ट कह सकते हैं। अगर यहाँ पे हेस्ट यहाँ पे डाला होता तो ज़्यादा फ़ायदा रहता उस हेस्ट का। ऑलमोस्ट कह सकते हैं कि एग्जीक्यूशन ठीक ठीक नहीं, बहुत सही थी, बस थोड़ा सा यहाँ पे फ़र्क रह गया, वरना बस ये भी इसमें निकल चुका था ऑलमोस्ट। कोई नहीं यार, फिर भी बढ़िया टैक्स थे यार, मेरे को तो अच्छे लगे बहुत सही। और मारिनुल का टैक्स ने ही हमें यहाँ पे बचाया भाई साहब। मारिनुल ने यहाँ पे क्या ही अपने लिए वॉर सेव किया है। हमारी टीम से भी कभी कभी खेल लेता है यार ये बंदा, आ, मतलब कि टीम के आर से, ये टीम के आर का ही सेकंड लाइन पे सेकंड टीम है, दो टीम दो तीन टीम से यहाँ पे खेलते हैं बंदे यहाँ पे। तो मारिनुल यहाँ से भी खेल रहा था और इस बार यार उसने ओपोनेंट में होगी हमको वॉर जिता दी भाई, thank you यार, हद है, हद भी है, thank you यार। चलो कोई नहीं, बस यार फिर आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए खेलते रहें Clashofclans और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।